हेलो स्टुटेंट्स हम लोग क्लास 11th एकाउंटेंसी चाप्टर जर्नल कर रहे हैं दो रूल हम कम्टीट कर चुके हैं डेबिट वाट कमसें, क्रेडिट वाट गोस आउट डेबिट दर रिसीवर, क्रेडिट दर गेवर आज हमें थर्ड रूल पर डिस्कस करना है तो मैं थर्ड रूल यहाँ पर लिख देता हूँ थर्ड रूल है डेबिट और एक्स्पेंसेस और लॉसस क्रेडिट ओल, इंकम्स और गेंस तो थर्ड रूल क्या बूलता है एक्स्पेंस या लॉस होगा तो हम उसको डेबिट करेंगे तो सबसे पहले हम यह समझ लें कि एक्स्पेंस और लॉस में क्या डिफरेंस होता है राइट? चलिए, एक्स्पेंस और लॉस को चलो एक एक्जाम्पल से समझते है सपोज आपने क्या किया आपने मार्केट से गए और अपने लिए एक म्यूजिक सिस्टम खरीदा म्यूजिक सिस्टम को आप घर लेके आए और पता चला आफ्टर फोर डेज इट स्टॉप वोरकिंग पता चला उसने काम करना बंद कर दिया आप शॉप वाले के पास गए तो शॉप वाले ने बोला कि आपने जो म्यूजिक सिस्टम खरीदा है इसके अपर नो गारंटी नो वारंटी बस में आ गई तो आप क्या बोलोगे कि आपको क्या हो गया ये लॉस हो गया बस में आ रही है ठीक है राइट लॉस का मतलब क्लियर हुआ चलो अब एक्सपेंस का मतलब समझते हैं सपोस एक्जाम्पल चेंज करते हैं हमने वही म्यूजिक सिस्टम खरीदा और म्यूजिक सिस्टम पता चला बहुत बढ़िया चला आपने दस साल तक उसको यूज किया तो आप क्या बोलोगे राइट पैसे वसूल होगे तो हम क्या बोलेंगे राइट उस खर्चे को हम लोग यहाँ पर क्या बोल देंगे एक्सपेंस कहने का मतलब आप समझे मतलब आप किसी चीज के लिए पैसा खर्च करें अगर उसके बेनिफिट्स आपको मिल जाएं तो एक्सपेंस है और बेनिफिट्स नहीं मिले तो लॉस है आपने पैन खरीदा दस रुपे का घर पे लाए ठीके राइट और उसने वोक ही नहीं किया और शॉप की पर वापस नहीं लेगा तो आप क्या बोलोगे 10 रुपे का लॉस हो गया आप पैन लेकिया है आपने 10 रुपीस का पैन लेकिया है बहुत अच्छे से यूज किया तो आप क्या बोलोगे पैसा वसूल हो गया तो हम उसी खर्चे को क्या बोल देंगे एक्सपेंस तो expense या loss है वो result पर depend करता है अगर benefits मिले तो expense है और benefits नहीं मिले तो loss है अभी journal way में आप ऐसा समझेए आगे फिर हम इसकी definition पढ़ेंगे तब और particularly पढ़ेंगे इसको कि इसका क्या meaning होता है चीक है चलिए तो rule यहाँ पर क्या हो गया debit all expenses and losses credit all incomes and gains टेक है income और gains को हम लोग क्या करेंगे credit करेंगे अब आप देखो income और gains में क्या difference है जैसे suppose पता चला कि मैं जो भी अपना business कर रहा हूँ उससे जो भी मैं earn कर रहा हूँ वो मिर लिए क्या है income है जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ आप मुझे fees दे रहे हैं उससे मैं सारे expenses complete करता हूँ और जो बचता है वो मेरे लिए क्या हो जाएगा profit ठेक है मतलब income gain यहाँ पर क्या होता है जैसे suppose मैं इतने सालों से पढ़ा रहा हूँ तो मैंने अपना कुछ पैसा बचाया मैंने saving किया और तीन साल पहले मैंने एक piece of land खरीद लिया जिसका हम plot पोलते हैं piece of land I purchase it ठेक है मैंने 1 lakh रुपीस से खरीदा और आग 4 साल बाद मैंने उसको 1 lakh 50,000 में sale कर दिया तो मुझे कितने का gain हुआ 50,000 तो gain और income का मतलब समझे business के main source से जो आप earn कर रहे हैं उसको हम income बोलते हैं और पता चला आपके investments इन सारी चीजों से जो आपको profit होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? gain बोलते हैं एक मैंने हलका सा idea दिया बाकी हम लोग theory में इसको और discuss करेंगे जो भी है expense है वो या loss उसको debit करेंगे income या gain है हम उसको क्या करेंगे? credit करेंगे इतना clear है? चलिए अब यहाँ पर हम लोग entries देखते हैं मैंने यहाँ पर लिखा paid salary to gopal rupees 10,000 right हमने gopal को salary पे करी मतब गोपाल हमारा क्या है? employee है और हमने उसको salary पे किया 10,000 salary कैसे पे करोगे? उसको cash देदोगे right fine तो business से क्या गया? cash right और salary salary आपके लिए क्या है यहाँ पर? expense right क्यों? salary expense क्यों है? क्योंकि आप gopal को payment कर रहे हो उसके लिए gopal महीने बर आप क्या काम भी तो कर रहा है? right तो आपको उसके benefits मिल रहे हैं what goes out जो हम पहले पढ़ चुके हैं that is cash ठीक है? बस में आगई? मैं दुबारा बोलता हूँ यहाँ पर paid salary to gopal gopal को हम लोग salary pay कर रहे हैं कैसे pay कर रहे हैं? cash दे रहे हैं ठीक है? तो business से क्या गया? cash और salary हमारे लिए क्या है? expense है क्यों? गोपाल को जो हम 10,000 रुपीज दे रहे हैं salary का उसके लिए वो पूरे महीने बर हमारे यहाँ काम कर रहे है ठीक है? तो that means जो हम पैसा खर्च कर रहे हैं उसका benefit हमें मिल रहे है तो इसलिए हम salary को क्या बोलेंगे? expense rule है debit all expenses and losses जो भी expense होगा उसका हम debit करेंगे इसलिए salary debit हो रहा है credit what goes out now we write it in a special way right salary account debit to cash account कितना? 10,000 clear है? right अब आप देखो यहाँ पर एक छोटाई सी चीज मैं discuss करना चाह रहा हूँ सबसे पहले आप इसको देखके आप समझ गए होंगे अब मैं इसी चीज को दुबारा discuss करना चाह रहा हूँ और मैं आप से पूछना चाह रहा हूँ कि हमने इसको इस तरह से लिखा हम किसी अलग तरीके से भी तो लिख सकते थे कहने का मतलब जैसे paid salary to Gopal Gopal को हमने salary दी तो बिजनस से क्या गया cash Gopal को हमने salary दी तो बिजनस से क्या गया cash ये cash हमने किसको दिया Gopal को दिया तो Gopal इस cash का क्या हो गया receiver गोपाल इस cash का क्या हो गया receiver बिजनस से क्या गया cash ये cash हमने किसको दिया Gopal को दिया Gopal इस cash का receiver है तो rule क्या होता है debit the receiver that is Gopal and credit what goes out that is cash तो मेरा सवाल ये है मेरा question ये है कल तक तो हम ऐसा कर रहे थे तो आज हमने ऐसा क्यों किया समझने हैं आप अब मेरे लिए confusion ये है कि यहाँ पर लिखा हुआ है paid salary to Gopal मैंने entry को ऐसे भी कर दिया ऐसे भी कर दिया और दोनों तरह से आपको समझा दिया पर इन दोनों में से एक गलत है और एक सही है सुन रहे थे हैं अंसे तो इसमें तो मैंने आपको इस तरह से बताया कि भी salary लिखना है और इसमें मैंने बताया आपको कि हम cash किसको दे रहे हैं गोपाल को दे रहे हैं तो गोपाल receive कर रहा है तो उसमें से गोपाल debit होना चाहिए तो यह entry सही है या फिर यह वाली entry सही है ओके इसको समझने के लिए हम छोटा सा एक example लेते हैं राइट जैसे suppose मैं market गया market जाने के बाद मैंने purchase किया ठीके राइट घर के लिए मैं घर पे गया तो गरवालों ने मुझे ठीके राइट मिरको पैसे पकड़ा है और मुझे बोला कि जाओ market से जाकर घर के लिए आप कुछ चीजे लानी लिके आए मैं market गया मैंने vegetables खरीदा मैंने fruits खरीदा मैंने कुछ किराना items खरीदा milk खरीदा और मैं घर पे आ गया अब मेरी एक अच्छी habit है कि मैं जो भी खर्च करता हूँ जो भी मैं expenditure कर रहा हूँ उसको घर पर आकर diary में लिखता हूँ तो diary में मैंने कुछ इस तरह से लिखा मैं इसको दो मिट के लिए रप कर दूँ इसको रप कर रहा हूँ दुबारा लिख दूँगा मैं यहाँ पर ताकि मुझे लिखने की जगे मिल जाए चीक है तो मैं घर पे आता हूँ और घर पे आकर अपनी बुक्स में इस तरह से लिखता हूँ वेजिटेबल टेक है वेजिटेबल रुपीज 500 फ्रूट्स रुपीज 400 फिर मैंने हापे लिखा किराना रुपीज 600 मिल्क रुपीज 100 राइट तो मैंने अपनी डाइरी में आकर ऐसे लिखा राइट फाइन तो मैं मार्केट गया राइट मैंने कुछ चीज़ें खरीदी उसके लिए मैंने पैसा खर्च किया घर पर आकर मेरी एक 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 स्पेंस डाइरी है उस डाइरी में आकर मैंने ऐसे लिखा विजिटेबल 500 फ्रूट्स 400 किराना 600 मिल्क 100 अब आप बताईएगा मेरे पास लिखने का एक और तरीका है आपको देखेगा दोनों में से क्या सहिए जब मैंने विजिटेबल खरीदा तो विजिटेबल वाले का नाम पूछ लिया था फ्रूट्स वाले का नाम पूछ लिया था किराने वाले का नाम पूछ लिया था और जिससे मैंने मिल्क खरीदा उसका नाम पूछ लिया अब मैं घर पर आकर ऐसे लिखता हूँ जैसे मैंने वेजिटेबल खरीदा, ठीक है राइट, कालू राम से, तो मैंने आखे लिखा कालू राम, रुपीज 500, फ्रूट्स वाले का नाम था, घसीटा लाल, तो घसीटा लाल से, 400 रुपीज का फ्रूट्स खरीदा, किराना वाला था, शामलाल, रुपीज 600, ठीक है रा फिर मिल्क वाले था, मिल्क वाले का नाम क्या दें, कुछ भी दे दें, मोहनलाल दे दें, मोहनलाल रुपीज हंड्रेड, अब आप मुझे बताइए, अगर मैं घर पैसा खर्च करता हूँ, तो मुझे अपनी घर पर आकर, एक्सपेंस डायरी में क्या लिखना चाहिए, मुझे ये लिखना चाहिए, या फिर ये लिखना चाहिए, मतलब मैं expense का नाम लिखूँ या expense से related person का नाम लिखूँ तो बिलकुल common sense हैं आप समझ गए होंगे कि हम लोग खर्चे का नाम लिखते हैं expense का नाम लिखते हैं expense से related person का नाम नहीं लिखते बास मैं आ रही है तो अगर आप पैसा खर्च करते हो तो आप घर पे आकर expense का नाम लिखोगे कि भी मैंने vegetable खरीदा, fruits खरीदा, किराना खरीदा, milk खरीदा, shoes खरीदा, stationary खरीदा आप दुकान वालों का नाम थो न अपने घर पे लिखते हो बास में आ गई, तो दिहान चे सुनिएगा मैंने क्या statement बोला हम लोग expense लिखेंगे, expense से related person का नाम नहीं लिखेंगे तो आप वो ही देखो, यहाँ पर हमने क्या लिखा है, paid salary to gopal तो salary expense है, तो expense का नाम लिखेंगे जबकि इधर देखो मैंने क्या लिख दिया है, gopal लिख दिया है राइट, मतलब मैंने expense related person का नाम लिख दिया है, समझ रहे हैं मेरी बात, इसलिए ये entry गलत है, जिस तरह से इन दोनों में से ये गलत है, उसी तरीके से यहाँ पर ये entry गलत है, क्या समझ पा रहे हैं क्या, मतलब हम लोग expense का नाम लिखेंगे, expense related person का नाम नहीं लिखेंगे, इतना clear है, चेके right, इसलिए यहाँ पर salary account debit to cash account आएगा, गोपाल debit to cash नहीं आएगा, clear है, चलिए, ओके, यह बात समझ में आ गई होगी आपको, तो इसको है न, इस entry को pause करके लिख लिजएगा है न, right, मैं दो मिर्क लिख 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 सकते हैं, चलिए, मैं board पे से इसलिए हट जाता हूँ, ताकि आपको पूरा board visible होगा, और आप अच्छे से लिख पाएंगे, चलिए, कुछ और examples देखते हैं, I hope आपको इस समझ में आ गया होगा, नहीं तो फिर आप doubt class में इसको एक बढ़ा और discuss कर सकते हैं, ठीक है, चलिए, कुछ और example बताता हूँ, उस से I think थोड़ा और clear हो जाएगा, चलिए, मैंने यहाँ पर लिखा, paid rent to Ram, ठीक है, रुपीज 25,000, राइट, तो Ram हमारा landlord है और हमने उसको यहाँ पर rent का 25,000 रुपीज दिया, तो rent कैसे pay करेंगे, cash दे देंगे, तो business से क्या गया, cash, राइट, और rent, rent हमारे लिए क्या है, expense है, राइट, बस मैं आ रहे, क्यों, क्योंकि अगर आप rent दे रहे हो, तो महिने बर आप उस promises को use भी तो कर रहे हो, बस मैं आ गई, तो rent हमारे लिए expense है, ओके, और rent लिखेंगे, मैंने अभी चस्ट आपको समझाया, इस से related person का नाम नहीं लिखेंगे, ठीक है, तो debit all expenses and losses, राइट, तो यहाँ पर आ जाएगा, rent, and credit what goes out, that is cash. Now, we write it in a special way, rent account, debit to cash account, 25,000. ठीक है, pause करके लिखें, फिर कुछ examples और देखते हैं. आप लिखिएगा जुरूर, ठीक है, क्योंकि लिखेंगे तो अच्छे से समझ में आएगा. नेक्स मैंने आप लिखा, received commission, right, rupees 10,000, right. हमने किसी का काम करके दिया, बदले में उसने हमें क्या दिया, commission कैसे देंगे, हमें cash दे दिया, कुछ नहीं लिखावा है मतलब cash मिला है हमें. तो आप देखो, अगर commission मिला है, तो business में क्या आया, cash. और commission हमारे लिए यहाँ पर क्या हो गई? income. वही हमने उसका काम करके दिया है, हमने महनत करिये. इसलिए बदले में हमें वो पैसा मिल रहा है. बस में आ गई? तो यह हमने earn किया है. तो इसलिए हमारे लिए क्या है? यह income है. ओके? तो commission. आपके लिए क्या हो गई? income. तो rule है, debit all expenses and losses. credit all incomes and gains. तो जो भी incomes and gains है, उसका मुलोग क्या करेंगे यहाँ पर? credit. तो यहाँ पर क्या है? commission. और cash के लिए क्या आ जाएगा? debit what comes in. ठीक है? that is cash. entry कर देते हैं, यहाँ पर. cash account, debit to commission account. right? 10,000. ओके? pause करके लिखें इसको. चलिए. तो आप देखो. यह rule तो लिखा हुआ है ही सरी. यह मैंने आपको third rule बताया. ठीक है, right? इससे पहले हमने दो rule और कौन से की हैं? debit all. sorry. यह मैं दुबारा लिख देता हूँ. तक है आपको line से याद रहेगा. दोबिदेताया, बताया लिखें. डरी देताई. बताया हूँ. तुबारा कौ מजब देतान。 the receiver, credit the giver, debit all expenses and losses, credit all incomes and gains, right? अब आप देखो, किसी का भी debit और किसी का भी credit लग सकता है, आज हमने third rule को discuss किया, ठीके, अभी बहुत को जानना जुरूरी है, अब आप सोचो कि सर, loss का example क्या होगा, gain का example क्या होगा, right? सब आएगा, आभी तो हमने शुरू ही किया है, तो इसमें से topic खतम नहीं हुआ है, ये तब तक ये three rules आपके साथ साथ चलेंगे, ठीके, तो अभी जस्ट हमने start किया है, ठीके, अभी जस्ट हमने पैचानना शुरू किया है, चीजों को, कि debit credit कैसे लिखेंगे, right? तो आज हमने third rule को discuss किया, तो आज की जो worksheet इस video lecture के साथ आएगी, ठीके, आप उसको practice करिएगा, next class में हम क्या करेंगे, इनी rules को आगे और discuss करेंगे, right? तो next class में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए practice करते रहें, पढ़ते रहें और अपना धिहान रखेंगे,